नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज के VIDEO LECTURE में हम ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि नशा करने की आदत लग गई है या फिर आप कोई भी नशे की लत से परेशान हैं। तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए और नशा छुड़ाने के लिए बहुत अच्छी दवा के बारे में हम आज के VIDEO LECTURE के अंदर स्टडी करेंगे और जानेंगे कि किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है और कैसे नशा को छुड़ाने के लिए ये आपको मदद करती है। तो निकोटेक्स के बारे में हम स्टडी करेंगे और ये सब अलग-अलग जो चैप्टर्स है उसको आज के VIDEO LECTURE के अंदर कवर करेंगे। तो सबसे पहले बेसिक से शुरू करते हैं। तो निकोटेक्स जो है वो ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम, अ, स्मोकिंग सेसेशन एड्स की कैटेगरी में इंक्लूड करते हैं, मतलब कि एनआरटी निकोटिन रिप्लेसमेंट थेरापीज के अंदर ये इंक्लूड होता है। उसके अंदर जो सॉल्ट कंटेंट है उसकी हम बात करें तो वो है निकोटिन चार मिलीग्राम जितना, और जो निकोटेक्स है उसका ब्रांड नेम है। और डोजेस फॉर्म देखें फार्मास्यूटिकली कि जैसे टैबलेट होता है, कैप्सूल होता है, तो ये एक च्यूइंग गम है और स्पेशली इसको आपको चबाना होता है आपकी ओरल कैविटी के अंदर, जैसे कोई आप च्यूइंग गम खाते हैं सेम उसी तरह से उसको यूज़ करना है। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो अ, सिप्ला लिमिटेड जो उसके मैन्युफैक्चर की जो एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है जिसकी हेड ऑफिस मुंबई में है। तो अब बात करते हैं, अ, इसके यूजेस के बारे में कि कौन से अलग-अलग नशे को छुड़ाने में ये मदद करता है। मतलब कि आपको, अ, स्मोकिंग की आदत लग गई है तो स्मोकिंग को छुड़ाने में ये आपको मदद करेगी। फिर किसी भी टाइप का जो निकोटिन का एडिक्शन है, जैसे कि आपको, अ, टोबैको की आदत लग गई है तो उसको भी छुड़ाने में ये निकोटेक्स जो है वो आपको मदद करता है। तो यहाँ पे वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारी, अ, जो बुक अवेलेबल है डिसीज एंड ट्रीटमेंट, बीमारी और उनका उपचार, तो ये बुक जो है वो आप परचेस कर सकते हैं। अ, फुल्ली कलर बुक आएगी, तो यहाँ पे आप उसका वीडियो भी देख सकते हैं। तो ये बुक को ऑर्डर करने के लिए आप ये नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो बात है टॉपिक पे और समझते हैं, अ, निकोटेक्स के बारे में। तो सबसे पहले उसका लेबल स्टडी करते हैं। तो यहाँ पे आप सिप्ला का लोगो देख सकते हैं, अ, कि जो उनकी ये प्रोडक्ट है, निकोटेक्स जो उनका ब्रांड नेम है। फिर, अ, फ्लेवर यहाँ पे लिखा है, अ, मिंट, अ, प्लस फ्लेवर है। अ, ये जो प्रोडक्ट है वो चार मिलीग्राम वाली है कि जिसके अंदर नाइन शुगर फ्री गम्स है, मतलब कि शुगर फ्री रहेगा ये। अ, फिर यहाँ पे देखें, अ, डायरेक्शन दी गई है कि किस तरह से उसको यूज़ करना है लेबल के ऊपर। और, अ, यहाँ पे सिप्ला की डिटेल है, साथों साथ ये, अ, HELPLINE नंबर भी दिया है कि कोई भी, अ, ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस होती है तो आप वहाँ पे नोटिस कर सकते हैं और वहाँ पे इन्फॉर्म कर सकते हैं। फिर, अ, जो पैकिंग है वो ब्लिस्टर पैकिंग रहेगा और एक ब्लिस्टर के अंदर नौ जितनी च्युइंग गम अवेलेबल है।
वर्किंग देखते हैं कि अब ये काम कैसे करेगा। तो निकोटेक्स के अंदर क्या है, तो निकोटिन है, और निकोटिन जो है वो निकोटिन रिप्लेसमेंट थेरापी के सिद्धांत का उपयोग करके धूम्रपान छोड़ने में जो है वो मदद करता है। मतलब कि रिप्लेसमेंट थेरापी कि जो ये वाला आप निकोटिन ले रहे हैं उसके बजाय ये वाले निकोटिन रिप्लेसमेंट से आपका जो आदत है वो धीरे धीरे छूटने लगती है। अब बात करते हैं डोज की, तो रिकमेंडेड ट्वेल्व वीक थेरापी कि खासकर आप पैकिंग भी उसका देखोगे तो बारह वीक का एक थेरापी यहाँ पे सजेस्ट की जाती है कि एटलीस्ट ट्वेल्व वीक यानी कि एटलीस्ट थ्री मंथ का ये पूरा कोर्स रहेगा कि मान लो कि चार वीक आते हैं एक महीने में तो तीन महीने तक ये फॉलो करना होता है। तो पहले एक या एक से छः वीक की हम बात करें तो पहले छः वीक के लिए एक गम आपको यूज़ करना है हर एक या दो घंटे पे, पर ध्यान ये रखना है कि पूरे दिन में चौबीस से ज़्यादा गम आप यूज़ ना करें। फिर वीक सेवन्थ, एट एंड नाइन में आपको एक गम लेना है हर दो या चार घंटे पे, और उसके बाद उसका भी थोड़ा डोज और कम कर देना है। जो दो से चार घंटे पे आप एक च्युइंग गम लेते थे उसके बजाय चार से आठ घंटे में लेंगे। नेक्स्ट उसकी प्राइस हम देखें तो सितंबर, अक्टूबर या फिर जो नवंबर अभी लेटेस्ट चल रहा है उसके अकॉर्डिंग टू जो इसकी प्राइस है वो हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीज़ है नाइन गम्स की, मतलब कि एक गम जो आपको पड़ता है अराउंड ट्वेल्व पॉइंट एट रुपीज़, मतलब कि मोटा मोटा देखें तो तेरह रुपये में आपको ये एक गम पड़ता है। तो फिर से मैं आपको यहाँ पे रिमाइंडर देना चाहूँगा कि जो हमारी बुक है डिसीजन ट्रीटमेंट की, जिसके अंदर आप अलग-अलग बीमारियों के बारे में सीख पाओगे, उनके निदान के बारे में, सिम्टम्स क्या रहते हैं और कैसे उनका ट्रीटमेंट हो सकता है। तो इसकी डिटेल जानकारी के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं ये नंबर पे, और ऑर्डर करने के लिए भी यही नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। अब जानते हैं ये प्रोडक्ट के साइड इफ़ेक्ट्स क्या रहेंगे। तो उसके कारण सिर दर्द हो सकता है कि अगर किसी को ये सूट नहीं होता तो लंबे समय तक हेडेक रह सकता है, डिजीनेस जैसा आप फील कर सकते हैं, आपके गले में जो है वो इरिटेशन जैसा फील कर सकता है कोई। उसके अलावा टेस्ट जैसा चेंज होना, फिर सॉर और थ्रॉट मतलब कि जो सॉरनेस हो जाए, मतलब कि जो गले में खराश जैसी हो जाती है। उसके अलावा नॉज़े वॉमिटिंग, उल्टी होना, जी घबराना, हिकअप्स यानी कि जो हिचकी आती है ऐसा कुछ लोग फील कर सकते हैं, कॉफिंग जैसा आप फील कर सकते हैं, या फिर टिंगलिंग या फिर नमनेस जैसा आप फील कर सकते हैं आपके हाथ या फिर आपके पैरों में। दूसरे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखें इसके तो पेट में दर्द होना, कुछ लोगों को डायरिया हो सकते हैं, ड्राई माउथ यानी कि गला सूखना, फ्लैटुलेंस जैसा हो सकता है, मतलब कि पेट में गैस जैसा बनना, सलाइवेशन इंक्रीज होना, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा सलाइवा प्रोड्यूस हो रही है, इनडाइजेशन माने माने कि अपाचन जैसी कंडीशन, बर्निंग सेंसेशन हो सकते हैं आपके ओरल कैविटी के अंदर कि जहाँ पे आप इसको चबा रहे हैं तो वहाँ पे आपको जलन जैसा महसूस हो रहा है और टायर्डनेस। तो मान लो कि ये साइड इफ़ेक्ट्स काफ़ी ज़्यादा हो रही है सीवियर, तो ये प्रोडक्ट को लेना बंद करना चाहिए और आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को कंसल्ट करके इसके कोई अल्टरनेटिव ऑप्शंस आप यूज़ कर सकते हैं। वार्निंग्स एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस ये रहेंगे कि अगर आपकी एज 18 से कम है तो ये प्रोडक्ट को यूज़ ना करें। फिर आ, किसी को हार्ट डिसीज़ की हिस्ट्री रही है तो वो भी उसको यूज़ ना करे। अगर कोई प्रेग्नेंट है और ब्रेस्ट फीडिंग करवा रही है तो भी ये प्रोडक्ट को यूज़ नहीं करनी है। इरेगुलर हार्ट बीट्स रहते हैं आपके, मतलब कि दिल की धड़कन अनियमित है, ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई रहता है, स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स है या फिर डिप्रेशन या फिर अस्थमा की आप मेडिकेशंस ले रहे हैं तो ये प्रोडक्ट को यूज़ ना करें। नेक्स्ट है कि प्रेगनेंसी के दौरान उसको अवॉइड करनी है। सो प्रेगनेंसी कैटेगरी उसकी स्पेशली सी रहेगी, should not use during the pregnancy. और ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस देखते हैं कि कौन से दूसरी दवाइयों के साथ ये वाली जो मेडिकेशन है वो इंटरेक्शंस जो है वो कर सकती है। तो जो थियोफाइलिन है, जैसे कि एंटी अस्थमेटिक ड्रग है, अस्थमा की दवा, क्लोना क्लोजापिन है जो डिप्रेशन में यूज़ होती है, एंटी डिप्रेसेंट है, रोपिनिरोल है कि जो पार्किंसंस डिसीज में यूज़ होती है, और इंसुलिन की जो डायबिटीज़ में यूज़ होता है। तो ये सभी के साथ निकोटेक्स का कॉम्बिनेशन आप ना बने। मान लो कि आप निकोटेक्स ले रहे हैं तो उस वक्त ये दवाइयाँ यूज़ ना करें, अगर ये दवाइयाँ यूज़ कर रहे हैं तो उस वक्त निकोटेक्स को यूज़ ना करें। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो ये वीडियो भी अच्छा लगेगा कि यहाँ पे क्लिक करके और ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है वो आप देख सकते हैं। तो ज़रूर से हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वैल्यूएबल कमेंट्स करें कि आपको कौन से टॉपिक्स पे वीडियो देखना अच्छा लगता है।